नमस्कार दोस्तों मैं सुकते श्रवास्तवर इंडिया में आपका स्वागत करती हूँ मास्टर ब्लास्टर सचिन तेंदुलकर, महान सुनिल गावसकर, दिलीप बेंगेसकर, संजय मांजरेकर और मौजूदा समय में रोहिश शर्मा ये टीम इंडिया के कुछ बड़े नाम है, इनके इस महान बनने की जर्नी में कई कोच और मिंटर का हाथ होता है जिनके बारे में हमें कम ही पता चल पाता है ऐसे ही भारती क्रिकेट के अंसंग हीरो वासुदेव पराजंपे का मुंबई में अपने निवास अस्थान पर 82 साल की उम्र में निधन हो गया पराजंपे के निधन पर दुख जताते वे सचिन ने भी कहा कि ऐसा लगता है जैसे मेरा एक हिसाथ दुनिया से चला गया हो आपको बताते हैं कि वासुदेव जतिन पराजंपे के पिता थे जो कि भारत के लिए चार बंडे इंटरनेशनल खेलने के साथ साथ नेशनल सेलेक्टर्स भी रह चुके हैं हलाकि पराजंपे का प्रिलेंग करियर छोटा ही रहा था उन्होंने मुंबई और बड़ोदा के लिए 29 फर्स क्लास मैच खेले थे भारती क्रिकेट के कई महान सितारों का मेंटर होने के चलते उन्हें काफी पहचान मिली पराजंपे अपने काम में इतने माहिर थे कि कई विदेशी खिलाड़ी भी उनसे सलाह लेने आते थे बैटिंग तक्नीकी को लेकर पराजंपे की नौलेच और खिलाड़ीों के अंदर से उनका सरोश्रिष्ट खेल निकालवाने की उनकी कला के सभी कायल थे मतादे सचिन तंदूलकर ने भी पराजपे की निधन पर गहरा दुख जताते वे उन्हें श्रंधान जली दी है तंदूलकर ने कहा है कि हम सभी उन्हें वासु सर के नाम से बुलाते थे वो मेरे सबसे अच्छे कोचों में से एक थे मेरी क्रिकेट जर्नी का एहम हिस्सा होने के साथ साथ वो कई माईनों में मेरे मेंटर भी थे साथी सेचिन तंदुरकन ने बताया मेरी करियर के शुरुवाती दिनों में वो मुझसे मराठी में कहते थे आप पहले 15 मिनिट विपक्षी टीम की गेंदबाजी को देखो और इसके बाद वो आपको दिन भर भर लिवाजी करते देखेंगे फिल हाल के लिए खबरों में इतना ही तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहे वन इंडिया